एक तरफ से हम देखें तो सेबी काफ़ी सारे फ्रेमवर्क ला रहा है मार्केट में, काफ़ी सारे रेस्ट्रिक्शंस भी ला रहा है। दूसरी तरफ देखें तो काफ़ी सारे टैक्स भी चेंज हुए हैं, टैक्स के जो स्लैब है वो चेंज हुए हैं। और एक चीज़ देखें तो ब्रोकरेज चार्जेस के साथ एसटीटी चार्जेस और गवर्नमेंट फीस हम बोलते हैं वो भी इंक्रीज हुई है। और एक लास्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि stock market में आजकल स्पाइक्स भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, जो वोलेटाइल स्पाइक्स बोलते हैं ना, खास करके इंडेक्स TRADING में, तो वो भी ज़्यादा आ रहा है। कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा डिस्कशन चल रहा है कि भाई क्या अब TRADING बहुत हार्ड हो रहा है, राइट, कि भाई अब बहुत मेहनत करके यहाँ पे पैसा कमा रहे हो और एक टाइम पे पैसा कमा भी रहे हो तो गवर्नमेंट टैक्स और दूसरे चार्जेस में पैसे जा रहे हैं। सो मैं एक फ्री फ्लो डिस्कशन करना चाहता हूँ जहाँ पे मैं क्या सोच रहा हूँ और वो मैं आपको डिस्कस करूँगा। ओवरऑल हमें क्या सोचना चाहिए और ओवरऑल अभी काफ़ी सारे जो नए ट्रेडर्स आ रहे हैं वो क्या सोच रहे हैं, आप भी अपनी कमेंट कर सकते हो। देखो, अगर आप एक लॉन्ग टर्म से TRADING कर रहे हो ना stock market में, अगर आप ऐसे ट्रेडर नहीं हो कि जो कोरोना के बाद आए हो तो रिसेंटली आए हो, मैं एक बोल रहा हूँ कि if you are a seasonal professional trader जो आप काफ़ी टाइम से आप stock market में हो, तो अगर उस व्यू पॉइंट से मैं देखूँ ना तो I am not surprise with many changes. Let me be very clear कि मैं उतना सरप्राइज नहीं हूँ। वाई? क्योंकि मैंने ऐसे काफ़ी सेबी के सर्कुलर्स देख लिए हैं, मैंने ऐसे काफ़ी फ्रेमवर्क्स देखे हुए हैं stock market में। अ, मैंने stock market में बहुत अप डाउन्स भी देखे हुए हैं, बहुत वॉलेटाइल स्पाइक्स भी देखे हुए हैं अलग-अलग जगह पे, अलग-अलग स्टॉक्स पे। अ, मैंने चार्जेस को भी, ब्रोकर चार्जेस और काफ़ी सारे दूसरे चार्जेस को भी अप डाउन होते हुए देखा है। मैंने टैक्सेस में भी चेंज हुए होते देखा हुआ है। जो अभी मार्केट में चल रहा है, these are not surprising for me. हाँ, एक टाइम पे ये आर्ग्यूमेंट कर सकते हो कि जिस तरह से टैक्स लायबिलिटीज़ बढ़ी है, कि जिस तरह से चार्जेस बढ़ी है, डेफिनेटली हम जब हार्डवर्क करते हैं एज ए ट्रेडर, स्क्रीन के सामने बैठ के इंटेलेक्चुअल डिसीजन लेके मैं इतना पैसा कमा रहा हूँ, सो इट्स वेरी पेनफुल जब टैक्स भरने का टाइम आता है, because we know कि स्ट्रेटेजीज बना बना के मार्केट में बैठ बैठ के ट्रेड लेते लेते अपने आप को इमोशनली स्ट्रांग रखते रखते, वो सब मेरा एक इंटेलेक्चुअल डिसीजन है, ये मेरी मेहनत है, मेरी इंटीग्रिटी है, मेरे खुद के एफर्ट्स और उसके पैसे है, और उसका एक बहुत बड़ा पोर्शन अगर टैक्स में और अलग-अलग चार्जेस में जाता है तो इट्स वेरी पेनफुल। और दुनिया में कुछ ऐसे कंट्री है कि जहाँ पे ये सब चार्जेस बहुत नॉमिनल है, राइट, और काफ़ी सारे ट्रेडर्स ने माइग्रेट भी किया है कुछ अलग कंट्री में just to save the money. So yeah that is very true that sometime it's very very painful. And, uh, अगर हम ये ऐसा सोच रहे हैं कि भाई इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है और हम एक डेवलप कंट्री बनने की ट्राई कर रहे हैं, या तो वर्ल्ड की तीसरी इकोनॉमी एक अच्छे लेवल पे हमारा एक विजन है, तो ऑफकोर्स हमें ऐसा एक एनवायरनमेंट तैयार करना पड़ेगा जहाँ पे रिटेल पार्टिसिपेशन, एक आम लोगों का पार्टिसिपेशन stock market में ज़्यादा हो, in terms of equity, in terms of investment, in सब, in terms of trading, everything, every product. और जहाँ पे वो आना स्टार्ट हुआ है कोरोना के बाद, एंड then we सी के भाई अलग-अलग तरीके के इनकम टैक्स, अलग-अलग तरीके के, अ, सेबी के रेस्ट्रिक्शंस, काफ़ी सारी चीज़ें आ रही है मार्केट में। So how someone can be encourage. Now काफ़ी सारी चीज़ सही है कि भाई मार्केट में फ्रॉड हो रहा है, मार्केट में स्कैम हो रहा है, so many many framework and circulars are to protect the common people, right. काफ़ी सारे जो अननेसेसरी लॉस होते हैं, स्पेकुलेटिव लॉस होते हैं, उसको भी कर्ब करना कोई भी कंट्री में ज़रूरी है। बट कई बार लगता है कि भाई सेबी is over reaching, right. जहाँ पे और भी जैसे कि एनएसई को-लोकेशन का स्कैम आया था, तो उसके बारे में अभी पब्लिकली ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है। वो एनएसई को आईपीओ लाना था, वो केस भी सेटल हो गया। और जो बड़े-बड़े ट्रेडर्स जो एल-, एल्गो यूज़ करते हैं, हाई फ्रीक्वेंसी TRADING यूज़ करते हैं, उनकी तरफ से जो स्पाइक आता है और रिटेल ट्रेडर्स ट्रैप हो जाते हैं, तो उसका कोई मार्केट में रेगुलेशन नहीं है, वहाँ पे कोई फ्रेमवर्क नहीं है। और कई बार ऐसा लगता है कि जो सेबी एक ओवर रीच कर रही है ज़रूरत से ज़्यादा, कई बार, not always but कई बार, तो ऐसा लगता है कि क्या कुछ लॉबिंग हो रहा है, राइट। Because मैंने एक ऐसा फेस देखा हुआ है कि भाई एक आम, एक जो एक कॉमन इंसान है is very excited for stock market. काफ़ी सारे आ रहे हैं, काफ़ी सारे लॉस कर रहे हैं, but people are excited, people are learning, they are experimenting. So focus on giving a right education, कि राइट रिस्क मैनेजमेंट कैसे हम ब-, बता सके उनको, राइट मनी मैनेजमेंट कैसे बता सके। मतलब अगर कंट्री को एक, एक लेवल से ऊपर के लेवल जाना है and these are the challenges, so the ideal way, way is to deal with a good education, कि हम मार्केट में रिस्क मैनेजमेंट कैसे सिखाए, मनी मैनेजमेंट कैसे सिखाए, ट्रेनिंग अच्छी तरह से कैसे दे, वो सब चीज़ों पे काम होना चाहिए, रादर देन कि भाई अब हम ये फ्रेमवर्क ला रहे हैं तो इतनी कैपिटल चाहिए होगी तो चलो एक छोटा बंदा आ ही नहीं सकता, राइट। तो कई बार होता है ना, जैसे अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में काम कर रहे हो तो मैंने एक बहुत अच्छी एक स्टेटमेंट सुना हुआ है कि कई बार गवर्नमेंट जो प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन देती है ना, वो सॉल्यूशन एक्चुअली प्रॉब्लम बन जाता है, राइट। सो यहाँ पे काफ़ी सारी मैं चीज़ें देख रहा हूँ कि जो सेबी को करनी चाहिए, but it's over reaching. So that thing I am agreeing with. Another thing is के जो एक्सपायरी पहले बहुत कम थी, एक्सपायरी पहले कम ही थी, फिर अचानक काफ़ी सारी एक्सपायरी आ गई और सब जीरो हीरो हीरो जीरो में आ गए। और मैंने काफ़ी सारे टाइम पब्लिकली बोला हुआ है कि ये सब हीरो जीरो से जीरो हीरो से आप इतने बिल्स अपने घर पे नहीं बन सकते। फोकस ऑन द ट्रेडिशनल जो TRADING है ना, उस पर फोकस करो रादर देन दिस थिंग्स।
और उसकी वजह से ही काफ़ी सारी एक्सपायरी पे अभी कब लग, लगने वाला है कि अभी भाई एक्सपायरी भी कम कर दो। दूसरा, पहले लोट साइज ज़्यादा ही थी और पार्टिसिपेशन बढ़ाने के लिए लोट साइज कम की थी, and now again we are going back to भाई ओवरऑल अमाउंट बढ़ रहा है तो वो लोट साइज बढ़ेगा ही। तो that is not my surprising. जो पहले था मुझे लग रहा है ऐसा हो रहा है धीरे धीरे कि पहले कम एक्सपायरी थी, again we are going to भाई कम एक्सपायरी, पहले लोट साइज ज़्यादा था तो ओके कम लोट साइज, उससे ज़्यादा मुझे कुछ इतना फ़र्क नहीं नज़र आ रहा है। यस, एस टी टी चार्जेस बढ़े, इनकम टैक्स में चेंजेस बढ़े, दोज आर वेरी पेनफुल। और SEBI should have focus more on educational part rather than curbing lot of lot of restrictions in such a way that you feel demotivated कि भाई इतना सारा चीज़ है। बट, अ, जिस तरह से जो बजाज आईपीओ का पार्टिसिपेशन था कि कंपनी को चाहिए था इतना पैसा और उसकी जगह उसको 100 गुना पैसा मिल गया, मतलब ये बताता है कि मार्केट में इतना सारा पैसा है रिटेल लोगों के पास। Forget about F I D I, retail लोगों के पास भी इतना पैसा है कि वो डाल देंगे। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि नो मैटर कितने भी रेस्ट्रिक्शंस अभी आ जाए सेबी के, जो रिटेल पार्टिसिपेशन है वो इतना कम नहीं होने वाला। फिर भी देखो, अगर आप ट्विटर पे जाओगे, यूट्यूब पे जाओगे तो बहुत सारी नेगेटिविटी है, बट मैंने STOCK MARKET को बहुत साल से देखा हुआ है और मैं काफ़ी सारे ऐसे फ्रेमवर्क देख चुका हूँ। ये इस तरीके से नहीं होता कि TRADING पूरा स्टॉप हो जाएगा और सब लोग चले जाएंगे। Everyone wants to come into stock market, सबको ट्रेड करना है, भले थोड़ी कॉस्ट ज़्यादा हो। और उसके कई सारे रीज़न भी हैं। रीजंस ये है कि ग्राउंड लेवल पे जो आज की जनरेशन जो जॉब कर दी है उसमें उसको फ्रीडम नहीं मिलता, और एक अभी की generation they more target for the freedom rather than certainty. ये मैंने एक देखा हुआ है। And you can't curb it with certain restrictions और इंक्रीजिंग सर्टेन चार्जेस और something. They will figure out a way to stay in the market. क्योंकि TRADING एक ऐसी चीज़ है, मैं पर्सनली ऐसा मानता हूँ कि अगर मैं खुद एनालाइज करूँ कि मैं कितना टैक्स भरता था वर्सेस कितना मैं टैक्स भरूंगा, मेरा एस टी टी चार्जेस कितना था हर महीने वर्सेस मैं कितना भरूंगा, मेरी कैपिटल की पहले रिक्वायरमेंट कितनी थी अभी, right, so lot of things. तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि STOCK MARKET एक ऐसी चीज़ है कि भाई I can handle it from anywhere. मैंने लैपटॉप और मोबाइल से मैं कहीं पे भी हैंडल कर सकता हूँ। मैं इतने साल STOCK MARKET में रहा हूँ तो काफ़ी सारी चीज़ में एक्सपर्टाइज आ चुकी होती है कई ट्रेडर्स को। कई बार आपको पता चल जाता है कहाँ से कैसे पैसे बनाना है। नाउ आई नो कि कई बार चीज़ें डिफिकल्ट होती रहती है, but you still try to figure. उसके कंपैरिजन में अगर मैं कोई जॉब करता, भले अच्छे लेवल की भी जॉब करता, अच्छे इंस्टीट्यूट में से ग्रेजुएट होके, बट आई मेरे काफ़ी सारे कलीग्स हैं जो अच्छी पोजीशन पे है, अच्छी प्रीमियम कॉलेज में से है, they are all at some point of time they are frustrated क्योंकि आपका फ्रीडम नहीं है, आप फैमिली के साथ बिल्कुल टाइम स्पेंड नहीं कर सकते, आपको ट्रैवलिंग करना है तो 50 तरीके आपको अप्रूवल चाहिए, और वर्क प्रेशर इतना रहता है कि जो सैलरी अकाउंट में आती है वो वर्थ नहीं लगती। एक टाइम पे फिजिकल हेल्थ इम्पैक्ट होती है, खास करके थर्टी, थर्टी फाइव के बाद मेंटल हेल्थ इम्पैक्ट होने लगती है।
सो पहले की जनरेशन एक टाइम पे ये सब चला लेती थी, अभी की जनरेशन है ना, वो नाइन्टीज़ की जनरेशन या तो अभी की जनरेशन, वो ये सब चीज़ में बिलीव नहीं करती। वो बोलेगी कम पैसा दे दो पर मुझे मेरी हेल्थ पे फोकस करना है, मुझे फिजिकल हेल्थ पे फोकस करना है, मेंटल हेल्थ पे फोकस करना है, मैं इतना स्ट्रेस लेके काम नहीं कर सकता। तो they are ready to sacrifice कि नहीं मुझे अब थर्टी परसेंट कम पैसे मिल जाएंगे, I will do something else. तो अभी भी stock market और TRADING ये है कि थोड़ा पेन इतना होने के बावजूद भी उसका जो एक अलग इंसेंटिव है ना कि कहीं से भी आप ट्रेड कर लो, कहीं से भी आप ट्रैवल कर लो, आपको you don't require office, you don't require much other investments. उसके सामने अगर आप दूसरे ऑप्शंस देखो ना तो उसका पेन ज़्यादा है कंसिडरिंग कि अभी जो मार्केट में चल रहा है उसका अगर मैं पेन मैं अगर ऐड करूँ तो ये मेरी एक पर्सनल सोच भी है और जो मैं माइंडसेट देख रहा हूँ आज के ट्रेडर्स का और या तो मेरी जो एक जनरेशन है उसका माइंडसेट देख रहा हूँ, दे आर स्टिल वेइंग कि नो दूसरी चीज़ें यहाँ पे अच्छी मिल जाती है। प्लस के कई बार ये होता है कि यहाँ stock market में रहने का फ़ायदा है कि you meet very interesting people, जो ट्रेडर्स यहाँ पे मिलते हैं, जो इन्वेस्टर्स मिलते हैं, तो ऐसी कम्युनिटी होती है वो बहुत ही रिस्क टेकिंग कम्युनिटी है, बोल्ड डिसीजंस लेती है, यूनिक आपको क्रिएटिविटी देखेगी। ये group I don't know, for me personally ये ग्रुप बहुत ही एक्साइटिंग ग्रुप है, राइट, दूसरों से अलग। दूसरा ये होता है कि stock market में कहीं ना कहीं आपको एक इनडायरेक्टली बिजनेस का नॉलेज भी मिल जाता है, काफ़ी सारे बिजनेस का, इंडस्ट्री का नॉलेज मिलता है जो आपको पहले नहीं होता था, राइट। सो अगर मैं ऑप्शंस वे करूँ, I will be still more bias towards कि भाई जो चल रहा है I will be a part of this thing, right. So हो सकता है मेरा पर्सनल बायस हो, मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि बिकॉज मेरी एक यूट्यूब चैनल है वगैरह वगैरह, मैं पर्सनली बोल रहा हूँ कि वो मेरा पहले विजन था, वो अभी भी क्लियर ही है कि भाई I am passionate about this thing regardless of pain और नॉट, अनटिल कि भाई आप इतना टैक्स बढ़ा दो कि ऐसा लगे कि नहीं भाई you are totally working for the government. Sometime I still feel so, but we have not reach to that state, hopefully we will never reach. और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आई थिंक आगे जाके इसको रिलैक्सेशन करेंगे कुछ ना कुछ तरीके से, इतना रेस्ट्रिक्ट या तो इतना कब नहीं करेंगे। अभी जो कर रहे हैं मुझे लगता है इससे बहुत बड़ा कुछ इम्पैक्ट नहीं आने वाला। People are, people have the money, people will jump into the stock market, they will try because the current generation और अभी का एनवायरनमेंट है ना, पीपल वांट एक्स्ट्रा इनकम, उनको आगे बढ़ना है, उनको फ्रीडम चाहिए, उनको और ऑप्शंस चाहिए अपनी लाइफ में, राइट। दूसरी एक बात कर लेते हैं, सेबी की बात कर ली, चार्जेस की बात कर ली, करंट जनरेशन के इमोशंस की बात कर ली मैंने। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो स्पाइक्स आ रहे हैं, if you focus on the Nifty Bank Nifty charges, option premium charges, और काफ़ी सारे रिपोर्ट्स आए थे कि जो जेन स्ट्रीट से काफ़ी सारे और बड़े बड़े फंड है जिन्होंने बहुत बड़ा पैसा इंडिया से बना लिया, राइट। और उनके अगर आप स्पाइक देखो पर्टिकुलर 15 मिनट की कैंडल में 200-300 पॉइंट यहाँ वहाँ हो जाते हैं, मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है, अचानक 15 मिनट में जितना ऊपर गए थे उसे 50% हम नीचे ला देंगे। कई बार प्राइस एक्शन के लॉजिक भी काम नहीं कर रहे हैं, right. I am very much passionate about price action, और कई बार like okay what kind of price action is this, I could not have seen it coming. और अगर आप हेजिंग कर रहे हो तो वहाँ पर तो आपको बहुत बड़ी रेंज लेके चलना पड़ता है, क्योंकि वो 15 मिनट में आपकी पोजीशन बहुत ऊपर नीचे कर देता है। So you, you have to work with a bigger range over there, और बहुत डिसिप्लिन होना पड़ता है कि आप क्या करोगे क्या नहीं करोगे। सो, मुझे ऐसा लगता है कि जो गवर्नमेंट है या तो रेगुलेटर है उस पर उस पर फोकस करना चाहिए, क्योंकि वो स्पाइक बिल्कुल ही फेयर नहीं है और बिल्कुल ही, अ, जिसको बोलते हैं ना कि एक फेयर गेम नहीं है, एक स्ट्रक्चरल चीज़ वहाँ पे नहीं हो रही है। Something is very very odd over there and I am not sure why it is not being investigated और even discuss about by the regulator और the government, not the retail traders. हम सब तो बोल ही रहे हैं कि भाई ऐसा हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो मुझे लगता है कि उसके सामने हम कैसे टिके, राइट, कि भाई इतने अल्गोज या तो इतने बड़े बड़े फंड के सामने कैसे टिके। But we all have to find the work around के चलो रेंज बड़ी कर ले, स्टॉप लॉस अच्छी तरह से मैनेज करे, मल्टीपल पोजीशन रखे ताकि एक जगह पे लॉस हो तो दूसरी जगह पे रिकवर हो जाए, find other ways to work around those things, find new strategies, कुछ भी करो बट मार्केट में टिकते रहो, right. That is the only thing we have right now, we don't have anything else. So spike है, this is something that मैं कुछ पहले सालों में होते थे स्पाइक्स, ऐसा नहीं कि सरप्राइजिंग स्पाइक्स नहीं आते थे, आते थे, बट उनकी फ्रीक्वेंसी बहुत कम थी। अभी ये हो रहा है कि भाई every other day, every 2 days पे कहाँ पे क्या हो जाएगा you never know. वो जैसे मेरा अभी का थिंकिंग ऐसा होता है कि भाई मैं एक अच्छे प्रॉफिट में हूँ, so I will be like let's book the profit. मैं काफ़ी सारे टाइम पे ऐसा करता था कि मैं इतना ज़्यादा सोचता नहीं था। अगर मैं कोई ट्रेड में जीत रहा हूँ so let it continue, 50% quantity हटा दो, 50% करो। अभी ऐसा लग रहा है कि यार सडनली 2:30 को स्पाइक हो जाएगा तो 3:10 बजे स्पाइक हो जाएगा तो ऐसा हो जाता है। इवन दो मुझे लगता है कि प्राइस एक्शन के पैटर्न के हिसाब से तो ये सब कुछ नहीं होना चाहिए, बट कई बार ऐसा होता है। So that's a, that's a very interesting challenge कि इसको कैसे काउंटर किया जाए, और हर ट्रेडर अपनी तरह से मेहनत कर रहे हैं। बट कंक्लूसिवली अगर देखा जाए, कंक्लूसिवली देखा जाए सो TRADING अभी उस लेवल तक नहीं पहुंचा वहाँ पे हम बोले कि नहीं नहीं नहीं, it's extremely painful. The reason I am saying is कि अगर कुछ कंट्रीज हम अगर देखें तो वहाँ पे stock market इतना मेच्योर हुआ ही नहीं है। वहाँ पे आपको मुश्किल से 2-3 ब्रोकर दिखाई देंगे, वहाँ पे आपको इतनी सारी प्रोडक्ट्स भी नहीं मिलेगी ट्रेड करने के लिए, मार्जिन भी नहीं मिलेगा इतना।
और इतना ओपनली इतनी यूट्यूब चैनल्स या तो इतने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी नहीं मिलेंगे डिस्कस करने के लिए। उस कंपैरिजन में इंडिया का मार्केट बहुत मैच्योर है, हमारे पास ब्रोकर के हज़ारों ऑप्शंस हैं, हमारे पास और भी सॉफ्टवेयर्स है, हमारे पास और भी चार्ट देखने के तरीके हैं, हमारे पास ट्विटर पे जाओ, फेसबुक पे जाओ, यूट्यूब पे जाओ, दुनिया भर की कम्युनिटी हर एक टॉपिक डिस्कस करती रहती है। It's a very evolved market, right? So हमें थोड़ा नज़रिया इस तरफ भी बढ़ाना चाहिए कि मेरा इस, मेरी ऐसी सोच है कि अगर मेरे पास ये विंडो नहीं होती तो, क्योंकि मैं कुछ दूसरे कंट्री भी ट्रैवल कर चुका हूँ, यहाँ पे उनका stock market इतना मेच्योर है ही नहीं कि जहाँ पे कुछ है। So I was very surprise and I felt that I am very lucky कि मैं इंडिया के stock market में हूँ। हाँ, हमें अगर प्रोग्रेस करना है तो हमें दूसरे का ही एग्जाम्पल लेना चाहिए जो हमसे बेहतर कर रहा है। But at the same time मुझे लगा कि भाई अगर हमारे पास ये ऑप्शंस हैं और उसमें कई बार प्लस माइनस पेन के शौक आते रहते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, फ्रेमवर्क की तरफ से, स्टिल आई शुड कंटिन्यू। और ये थॉट जो काफ़ी सारे ट्रेडर्स के हैं, मेरे खुद के नहीं है, मैं काफ़ी सारे ट्रेडर्स को मिलता रहता हूँ, काफ़ी सारे ट्रेडर्स के ये थॉट प्रोसेस है जो बहुत ही नए हैं, जो stock market को अभी शॉर्टकट बना चुके हैं कि यार मैं आज आ गया, कल पैसे बना लूँ, कल गाड़ियाँ ले लूँ, कल मैं फॉरेन ट्रैवल चला जाऊँ। उनके लिए काफ़ी सारी चीज़ें पेनफुल हैं क्योंकि उन्होंने stock market की साइकिल्स देखी नहीं है, उन्होंने सेबी के अलग-अलग सर्कुलर या फ्रेमवर्क्स देखे नहीं है, उन्होंने गवर्नमेंट के टैक्सेस वगैरह के भी साइकिल्स देखी नहीं है। For them it's very new, so they enjoy the bull run in the corona, somehow they made money in the investment in trading, and now they are saying नहीं नहीं ये तो, ये तो बहुत पेनफुल है। बट एक अगर आप लॉन्ग टर्म नज़रिया देखोगे ना, so this pain, cycle of pain will come and go, and as a trader you should get adapt to everything. और मुझे ऐसा लगता है कि ये field compare to many businesses, because मैं दूसरे बिजनेसेस में भी इन्वॉल्व हूँ, प्रोडक्ट बेस्ड बिजनेस में, तो मुझे ऐसा लगता है कि भाई वो हैंडल करना तो बहुत पेनफुल है compare to this pain, right? क्योंकि यहाँ से पैसे से पैसे कमाना है। सो कंक्लूसिवली मुझे नहीं लगता कि इस तरीके से बहुत बड़ा इम्पेक्ट आएगा। अ, मुझे लगता है कि retail participation net to net तो बढ़ेगा अपने कंट्री में, अ, क्योंकि लोगों के पास बहुत बड़ा एम है कि भाई I want more options, more income, मुझे फ्रीडम चाहिए। बट हाँ, सेबी जिस तरह से ओवर रीचिंग अगर ग्राउंड लेवल पे रिटेल ट्रेडर्स के लिए कर रही है, उतना ओवर रीचिंग अगर बड़े-बड़े फंड हाउस, अल्गो TRADING जो अलग-अलग स्कैम हो रही है उस पर करे कि जिसकी वजह से रिटेल ट्रेडर्स को सही में इम्पेक्ट हो रहा है कई बार, including the technical issues from certain brokers, तो आई विल अप्रिशिएट मोर कि नहीं, that's a major work of regulator rather than कि भाई इकोनॉमी में पैसा कम है, बैंकिंग के पास पैसा कम आ रहा है, चलो हम इसलिए ये सब कप्स डाल देते हैं ताकि go back to fix deposit. मैंने एक वीडियो देखा था जहाँ पे सेबी के जो चीफ है उन्होंने मना कर दिया था ये आंसर से, या तो आंसर दिया नहीं था। So let's be positive for the future. और one of the major skill for any trader it should be कि आप कितने अडप्टिव हो सकते हो जो चेंजेस आ रहे हैं, कहीं से भी चेंजेस आ रहे हैं। आप अपनी कमेंट्स भी वगैरह शेयर करना। मिलते रहेंगे अच्छे अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए wish lots of love and happiness. Thank you, thank you very much. दोस्तों, अगर आप एक ऐसे ट्रेडर हो जिसको TIPS और SHORTCUTS नहीं चाहिए, बट आप सीरियसली STOCK MARKET में आगे बढ़ना चाहते हो, अपने और अपने फैमिली के लिए इनकम अर्न करना चाहते हो, तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है। मैंने स्टार्ट किया हुआ है बैंक निफ्टी वर्कशॉप और काफ़ी सारे TRADING सिस्टम्स। ये दोनों की थीम है MENTORSHIP, क्योंकि मैं मानता हूं कि STOCK MARKET में सफलता हासिल करने के लिए आपके पास कोई मेंटर होना चाहिए जो आपको सही राह दिखा सके, आपका हाथ पकड़ सके। तो आपकी काफ़ी सारी जर्नी इजी भी हो जाएगी, बड़े-बड़े खड्डों में से भी बच जाओगे, अच्छी तरह से TRADING भी करोगे और लाइफ में आगे भी बढ़ सकोगे। तो अगर आपका थोड़ा सा लॉन्ग टर्म व्यू पॉइंट है तो आप PaisaToBanega की एप्लीकेशन आज ही DOWNLOAD कर लो। वो एप्लीकेशन में आपको बैंक निफ्टी वर्कशॉप मिल जाएगा। वो उन ट्रेडर्स के लिए है जिनको आगे जाके बैंक निफ्टी में महारत हासिल करनी है। दूसरा कि ऑप्शन बाइंग सिस्टम मिल जाएगी, इंट्राडे सिस्टम मिल जाएगी, स्विंग TRADING सिस्टम मिल जाएगी, इन्वेस्टमेंट सिस्टम मिल जाएगी और हेजिंग सिस्टम मिल जाएगी। ये सिस्टम्स में स्ट्रेटेजीज के साथ साथ माइंडसेट पे कैसे वर्क करना है, रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है, ये 360 degree solution in terms of MENTORSHIP theme मैंने दिया हुआ है ताकि बंदा पीछे ना हटे, बंदे को शॉर्टकट ना मिले। और साथ तो साथ मेरे साथ आप Telegram और WhatsApp में भी क्वेरीज और डाउट के लिए कनेक्ट रह सकते हो ताकि कोई भी बंदे को एक सही राह मिले और सही तरीके से वो बंदा आगे आए। अगर आपका फोकस ये है तो आप PaisaToBanega के साथ जुड़ सकते हो, क्योंकि मुझे भी ऐसे ट्रेडर के साथ जुड़ना अच्छा लगता है कि जिनमें पेशेंस है, जो सही तरीके से पैसा कमाना चाहता है और वो खुद बिलीव करता है कि नहीं उसको STOCK MARKET में मेंटर या कोच की ज़रूरत है। PaisaToBanega की एप्लीकेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, ना मिले तो आप मुझे WhatsApp भी कर सकते हो, मैं आपको वो लिंक दे दूंगा। See you soon.